आप सभी मित्रों को मेरा नमस्कार, मैं चन्दन सिंह नयाल, पर्यावरण प्रेमी। और साथियों, आज हम जो है सीड सोइंग का काम कर रहे हैं। सीड सोइंग माने बीज को जंगल में लगाना। अब हमारे पास जो है इसमें ये देखिए बांज का बीज है। और ये बांज का बीज जो है हम जंगल में लगाएँगे और जहाँ जहाँ पर आ, हम छोटी सी खंती टाइप में बनाएँगे और उसमें जो है बांज का बीज लगाएँगे। हम आपको अभी देखते हैं इस वीडियो में। अभी मैं जंगल की ओर जा रहा हूँ अपने। और कुछ हम जो है जो हमने प्लांटेशन तैयार किया है उसके बीच में भी हम लोग लगाएँगे क्योंकि एक तो हम बांज की जो पौधे से नर्सरी है वो तैयार कर रहे हैं। और लगभग 20 से तीस हज़ार पौधे हम लोग वो तैयार करेंगे। और ये जो हमारे पास बीज बचा है, जो हमने बीज कलेक्ट किया है, इसको हम आ, वैसे ही जो है जंगल में डाल देंगे खंती खोद कर। और सीड सोइंग जिसे हम कहते हैं वन विभाग की भाषा में या उसमें तो हम इन बीजों को, क्योंकि ये पूरा देखिए आप, ये चीड़ का जंगल है, ये चारों तरफ़ आप देखिए, तो यहाँ कहीं हम जो है बांज के बीजों को डाल के एक प्रयास कर रहे हैं कि सीड सोइंग भी यहाँ पर सक्सेस है या नहीं। तो अभी मैं जो है इसमें बांज के बीज लेके जा रहा हूँ और आ, जो है काफ़ी बीज हम लोगों ने इकट्ठा किया है, लगभग इसमें पाँच से दस किलो बीज इसमें है अभी। और हाँ लगभग हमने जो है एक कट्टे से ज़्यादा बीज अभी इकट्ठा किया हुआ है और लगभग ऐसे ही दस से पंद्रह किलो बीज हम लोगों ने गड्ढे में डाल रखा है, जिसको हम पॉली बैग्स में तैयार करेंगे बांज के पौधे। तो अभी हम लोग जो है चल रहे हैं और ये जंगल देखिए पीछे, और अब हम प्लांटेशन में अभी पहुंचेंगे और वहाँ जो है फिर ये सीड सोइंग का काम हम लोग करेंगे, क्योंकि पिछले दो तीन वर्षों से भी मैं जो है सीड सोइंग का कर रहा हूँ, तो उसका रिजल्ट है फिफ्टी परसेंट से लगभग उसका रिजल्ट रहता है, आ, कहीं पर फोर्टी परसेंट भी रहता है। अगर हमने एक सौ भी बीज के बीज लगाए हैं तो उसमें से जो है लगभग तीस से चालीस बीज ही जमते हैं और कहीं पर बीस बीज भी जमते हैं। और इनमें बड़ा एक वो रहता है कि आ, जो है नेचुरली ये फिर ग्रोथ करते हैं। अगर कोई पौधा जम जाता है तो फिर वो नेचुरली ग्रोथ करता है, तो इसलिए हम कहीं कहीं पर सीड सोइंग का काम भी हम लोग करते हैं।
ये हैं बांज के बीज और ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर हम ये सीड सोइंग कर रहे हैं, अर्थात बांज के बीजों को जंगल में इस तरीके से छोटी-छोटी जो खंतियाँ टाइप में बना के उसमें बांज के बीजों को डालते हैं और उसको फिर ढक देते हैं। अभी जो है बांज के बीजों का जब इनको कलेक्ट किया जाता है और उसी के बाद जो है ये बांज के बीज लगाए जाते हैं, तुरंत जो है इसको डाला जाता है। ये जनवरी फरवरी तक जो है हम इन बीजों को बो देते हैं। कुछ बीज हम लोगों ने जो है पॉली हाउस में, पॉली बैग में भी तैयार किए हैं। और ये इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से ये बीजों को हम छोटी छोटी खंती बना के इसमें डाल रहे हैं और उसके बाद जो है इसको मिट्टी से हम लोग ढक देते हैं। तो इसमें ऐसा होता है कि लगभग twenty percent, thirty percent, forty percent बीज जो है इसका जमता है और ये सब बीज नहीं जमता। तो जो है जंगलों में यह एक बहुत अच्छा माध्यम है, क्योंकि मैंने पिछले कई वर्षों से देखा है सीड सोइंग का भी रिजल्ट जो है देखा है। पिछले कई बार हम लोगों ने सीड सोइंग की है। तो ये जो है इस प्रकार से मिट्टी से इसको जो है ढक दिया जाता है। और अभी बारिश भी हो रही है तो बारिश से भी जो है इसको फ़ायदा होगा सीड सोइंग को। इस प्रकार से पूरे जंगल में जो है हम लोग जगह जगह इस प्रकार से गड्ढे बनाते हैं और उनमें इस प्रकार से बीजों को डाल देते हैं और ये फिर अंकुरित होते हैं। और इस प्रकार से देखिए खंती बनाई है और इसमें ये बीज हम लोग डाल रहे हैं। ये पिछली बार सीड सोइंग किया था हमने पदम के पौधों का। ये पदम के जो पौधे हैं छोटे छोटे, ये कुछ टाइम पहले हम लोगों ने बीज डाला था और ये पौधे यहाँ पर बन चुके हैं। देखिए इस तरीके से ये पौधे यहाँ पर बन चुके हैं। ये इधर भी देखिए, ये ये सीड सोइंग से पौधे हैं। ये जो है फिर नेचुरली ग्रोथ करते हैं और इस प्रकार से ये हमने बनाए हुए हैं।
साथियों, यहाँ पर हम लोग सीड सोइंग का काम कर रहे हैं। ये देखिए, इसमें जो है बीज हैं बांज के और ये हमने यहाँ पर बांज के बीज डाल दिए हैं। ये देखिए इस वाली खंती में। और यहाँ पर जो है अब ओले गिरने लग गए हैं और बर्फबारी का टाइम हो रहा है। बर्फ़ भी गिर सकती है, बारिश हो रही है, बूंदाबांदी हो रही है और ये ओले गिर रहे हैं हल्के हल्के। तो फ़ायदा होगा हमारे सीड सोइंग के काम को, क्योंकि बारिश भी होगी। अभी हम सीड सोइंग कर रहे हैं और जो है देखिए मैं इतना भीग भी चुका हूँ ये। और ये मेरा भाई भी आया है यहाँ पर छोटा सा। हाय बोल दे। हाय, ये देखो, ये भी मेरे साथ सीड सोइंग कर रहा है और कुछ महिलाएं भी हमारे साथ आ रही हैं जो सीड सोइंग भी करेंगी। और यहाँ पर जो है जो काला बासा या जो घास जो है गंदी घास जो खरपतवार है उसको उखाड़ने के लिए आने वाली हैं। लेकिन बारिश हो चुकी है, शायद वो ना आए। फिर भी जो है हम कंटिन्यू जो है हम जितना भी बीज लेके आए हैं हम इसको चाहे बारिश में भीग जाएं कोई बात नहीं, लेकिन हम इसको जो है यहाँ पर बो कर जाएंगे।
साथियों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और वीडियो को ज़रूर देखें एंड तक, ताकि आप सब लोगों को जो भी काम हम लोग कर रहे हैं वो आप सब लोगों को पता चले, हमारे आने वाली पीढ़ी को भी पता चले। जय देवभूमि, जय उत्तराखंड।